कि अपने अपना सेकेंड का सी लेबस शुरू किया है इसमें संचेयन के साथ हमने शुरू किया जो चाप्टर हों पहले कर चुके हैं लिग इन क्योंकि हमारी सेकेंड टाम में है इसलिए हम इसे दुबारा सब पढ़ रहे हैं रिकाल हो जाएगा अच्छे से हम लोग इसको कर सकेंगे हमने पेज नंबर थ्री तक पढ़ा था पेज नंबर फॉर पर पिच्चर है बहुत खूब सूरत देखी का बैठी है टेबल पर पूर्सी मेस पर बैठी है और कि लू उनके सामने चीक है पेज नंबर फाइल आपके पास अपनी बुक में लिए है हूँ है कि मेरे कमरे से बार जाने पर गिल्लू भी खिड़की की खुली जाली की राह बार चला जाता और दिन बढ़कि लेहरीयों यहां के जूंध हो जाता था मुझे चौंकाने की इच्छा उसमें न जाने कब और कैसे उत्पन हो गई थी कभी फूल दान के फूलों में चिप जाता कभी पर्दे की चुन्नट में और कभी सोन जूही की पंक्तियों में पत्तियों में मेरे पास बहुत से पशुपक्षी हैं और उनका मुझसे लगाव भी कम नहीं परंतु उन में से किसी को मेरे साथ मेरी ठाली में खाने की हिम्मत हुई है ऐसा मुझे स्मरण नहीं आता है फोटो बनी है ना कुर्सी में इस पर बैठी है दिखाने का मुकसद यही था कि गिल्लू उनके साथ बैठकर उनकी प्लेट में से खाता है लेकिका के पास बहुत सारे पशुपक्षी पहिए हम पहले भी पंठुके हैं और गिल्लू ऐसा थ जो उनकी प्लेट में से खाता था गिल्लू इन में अपवाद था अपवाद मतलब एक्सेप्शन अलग था मैं जैसे ही खाने के कमरे में पहुंचती मैं खिड़कि से निकलकर आंगन की दिवार ग्रामधा पातर करके मेज पर पहुंच चाता और मेरी ठाली में बैठ जाना से बड़ी गठीनाई से मैंने उसे ठाली के और कई दिन खाजु ना मिलने पर अन्य खाने की चीज़े यह तो लेना बंद्द देता या जूले से नीचे फैस देता था उसी बेच मुझे मोटर दुर घटना में आहत हो कुछ दिन अस्पताल में रहना पड़ा लेकिका को अस्पताल में रहना पड़ा एक दुर घटना की शिकार होगी कि एक्सिडेंट हो गया कई दिन अस्पताल में रही उन दिनों जब मेरे कमरे का द्रवाजा पूरा जाता गिल्लू अपने जूले से उधर पर दौड़ता और फिर किसी दूसरे को देख पर उसी तेजी से अपने गोंसरे में जाब बैटता गोंसरा कौन सा थ उसका तोकरी जो उसने टोकरी लटका दी लेगी का निवत आया था कितने सालों के लिए दो साल के उसका वही निवास सब उसे काजू दे आते परन्तु अस्पिताल से लॉटकर जब मैंने उसके जूले की सफाई की तो उसमें काजू भरे मिले जिनसे ग्यात होता था कि वहें उन दिनों अपना प्रिया खाते कितना कम आता रहा क्या कारण था इसलिए उसने खाना भी नहीं खाया तो हमारा मन नहीं लगता उनमें भी भाव होते हैं हिए मेरी और स्वस्थता में वह तक यह पर सिरहाने बैठ कर अपने नन्हें नन्हें पंजों से मेरे सिर और बालों को इतने हौले हौले से लागता रहता कि उसका हटना एक परिचारिका के ख़तने के समान लगता परिचारिका मतलब ऐसे इंगा अश्यां अगा यहां दासी होगा नौकरानी होगा एक नर्स जैसा देखभाल करने बाद नीचे से देखते के मीनिंग्स नहीं बोलने हैं कि बस मीनिंग बोला और हो गया जीग है गर्मियों में जब में दुपेहर में काम करती रहती तो गिल्लू ना बाहर जाता ना अपने जूले में बैठ यह मेरे पास रखी सुराही पर लेट जाता और इस प्रकार समीक भी रहता ठंडक भी रहते हैं कि गिल्लू की जीवन यात्रा का अंत आ ही गया दिन भर उसने ना कुछ खाया ना बाहर गया रात में अंत की आतना में भी वह अपने छोड़ले से उतर कर मेरे विस्तर बर आय और ठंडे पंजों से नीरी वही उंगली पकड़कर हाथ से चिपक गया जिसे उसने अपने बच्पन की मरनासन सिभी में पकड़ा जब उसे कवे की चोंच से बचाया गया था इसने लेकिका कि उंगली पकड़ी थी जिसके सहारे ठीक हुआ तो आज जब वो मरने वाला था उसने फिर लेकिवा का वही आथ वही पकड़ी पंजे इतने ठंडे हो रहे थे कि मैंने जाग कर हीटर जलाया और उसे उसनता देने का प्यात्रतिया उसनता मतलब गर्मीट पर अंतु प्रभात की प्रधम किरन के सपर्ष के साथ ही वह किसी और जीवन में जागने के लिए प्रभात की पहली किरन के सपर्ष के साथ है जैसे सुबह उई उसकी मृत्यू हो गया है उसका जोला उदार कर रख दिया गया है और खिड़की की जाली बंद कर दी गही परन्तों गिलहरियों के नहीं पीड़ी जाली के उस पार चिक चिक परती ही रहती है और सोम जोही पर वसंत आता ही रहता है सोम जोही की लता के नीचे गिल्लू को समाधी दी गई है इसलिए भी कि उसे वह लता सबसे अधिक प्रियर इसलिए भी कि उस लगुगाद का किसी वसंती दिन जोही के पिताब पिताब मतलग पीला रग पिताब छोटे फूल में खिल जाने का विफ्रास मुझे संतोष देटाए गिल्लू को गिल्लू को वहां उसकी समाधी बना देना उसको वहां दबा देने के दो कारण पर एक त कि उसे सोन जोही कि उस डाली से बहुत प्याद इसलिए उसके पास ही उसकी समाधी बना दी गए और दूसरा उसे लगता था कि शायद ये कभी फिले रंग का पूल फिलकर सोन जोही का पूल बनकर यहां आएगा और पिर से उसके समीब रही चीक है लेखिकर के पास कितने आएगा मैं व्कषी रहा इसमे में पहले नील कंट पार्ट मैं मौन बारे में है छोडिती लेकिन विल्ली सांप के बारे में घरगोश के वाड़े में बारे में हां उसमें एक डॉग की विभाद की गई थी अलसेशियन है उसकी बाद भी की गई थी मतलब उसने अपने पास कितने सारे और फिर उसमें तोते की भी बात थी कबूत्रों की बाते हैं तो लेखिका का उन पशू-पक्शू से कितना लगाव रहा है और हर जीव जो था वो उन उन से प्रेम करता था हर एक का प्रेम भाव दिखायाने हों और वाशू-पक्षियों की प्रवित्ति के बारे में उनके भीकतर भी भाव होते है मनुष्यों की भांती वे भी महसूस करते हैं अच्छा बुरा अपना पन्पराया अपन सब कुछ महसूस करते है कि इसके आना चाहती हो यह है बैग एक्सरसाइस के कोश्चन्स डिस्कस कर रही है लेकिन इसका मतलिया नहीं है कि पर में सिर्फ बैक कोश्चन्स आने हैं वह भी आपको बता दिया चाहिए ठीक है उसके यह बता है कि इस चाप्टर के नौ पॉर्शन्स लिख लोग याद कर एचानी उसके बीच में से किसी भी तरह के प्रेशन उचेका पॉस्ट्र वेश्टों इस सोन जुहे में लगी पीली कली को देख लिखी का के मन में कौन सभी चार उमने लगें कि अज़िए तो अज़िए तो मरण नहीं स्मरंद सवाधा है इसलिए स्मरंद सामरं नहीं इसलिए अपने वर्ड में तो अपने वर्ड में वताओ आपको यह पाड़ पढ़कर गया समझ में आया कि सोन जो ही में लगी पीली कली को देखकर लेखिका के मन में कौन से विचार आहे इसलिए अपरन कोपी इसलिए और इसलिए आपको नहीं जो ही में लगी पीली कली को देखकर लेखिका के मोटेफिका के मते पीली को देखकर लेखिका के ऍपर पिली कली को देखकर लेखिका को अनि कि आ गहा गई का बविगे शुकी लूप पर वहां पर बाते की हजितगे रोप में ग teeny पास आवया है थे बस not हैं जी कि तब यह उन तलियों को फोजती थी आट यह उन तलियों में उस लगू जीव को फोज रही इस इस आंसर दुपारा लिखने चीक है तो वह दूसरी कॉपी में लिखा जाएगा वच्छो लग चलो पाठ क्या धार पर कोवे को एक समाध्रित और अनाध्रित प्रानी क्यों कहा गया है अल जी पित्री पक्षवे पित्री पक्षमी उसे भोजन दिया जाता है जिसे कि शुप माना जाता है और अगर वह काएं का स्वर करता है तो माना जाता है कि घर में कोई महमान है और वहीं दूसरी और अगर कोवा का वाइं कांग करता है तो उसकी करकशध्वाने के कारण उसे पसंद नहीं किया जाता और उसका अनाध्र भी किया जाता हुए छी के लेहरी के घायल बच्चे को लिए इस प्रकार किया गया और श्प्रीर कि अच्छार की आगा जिलेहरी के घायल बच्चे का उप्चार बहुत थी मंता पूर्वत किया गया इसके घाव पर मरहम लगाया गया उसका रख्ट पहुंचा गया उसके पैंसिलीन का मरहम लगाया गया और रुई की पतली बत्ती बनाकर उससे दूद पिलाने की कोशिश की गई लेकिन वे दूद ना पी पाया तो कुछ समय बाद उसके मुह में पानी की कुछ बूले डाले गई गई ओनलाइन सुदेंस यू अलसो रेज और हैंड नेक्स क्वेस्टिन इस लेखिगा का ध्याना कर्शित करने के लिए कि लू क्या करता था कि लेखिगा का ध्याना कर्शित करने के लिए गिलू उसके पैरों का जाता कभी पर्दे पर चड़ जाता और कभी पर्दे से नीचे आजाता है इस तरह में तब तक उचलकूद करता रहता जब तक लेखिका उसकी और ध्यान ना देखिगा क्लियर कोई डाउट इन क्वेस्टिन्स में ऑनलाइन सूरेंट चली डाउट आर्यान लीजा किर्थिमा रिधिका एनी डाउट्स अगर डाउट नहीं है तो लीजा एंड किर्थिमा लीजा इस देव ओके फाइन चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इस गिल्लु को मुक्त करने के वश्चक्ता क्यों समझी गई और उसके लिए लेखिका ने क्या उपाए किया विजेश क्यों अपने पाठ पढ़ा बिटे आपको पाठ गया तो आपकर जो भी समझ में आया हुझ पाई गिल्लु को मुक्त करने के वश्चक्ता क्यों समझी गई और उसके लिए लेखिका ने क्या उपाए कि जो भी समझ में आया को गदाई लेखिका को ऐसा क्यों मैसूस हुआ था कि उसको थोड़ी देर के लिए मुक्त करना चाहिए कि अधिए और उसके लिए क्या किया गया कि कहां से आता तो है एक फोड़ा सा आपको अपने शब्रों को ठीक करना है कभी भी हताओ चाहित्वत हो यह कि मुझे आता नहीं है आपने बिखुल भी आंसर दिया फोड़ा सा लिखने वे आपको ठीक करना पड़ेगा कि कि मुझे आता नहीं है ओके बैठिए लगंदीड पूंचा पूलिए बैठाव कि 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 क्या किया देखो इसमें एक कोश्चन में दो कोश्चन है एक कोश्चन अलग लग भी आ सकता है ठीक है कि बैट गें हां जी आता है कि अधिक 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 हमने भूक की लैंगेज को एसे पिसमें इतना सब कुछ नहीं इतना आप प्राश्न के आधार पर मुझे उतकर दीजिए कि लूग मुक्त करने के अशकता क्यों संधुझे जब गिलू के जीवन का प्रत्थन बसंत आया जाली के पास आकर चिक चिक करती है जैसे कि वे गिलू को बुलाना चाह रही थी और गिलू भी उन्हें बहुत ही ध्यान से देखता था जैसे उनके पास जाना चाहता था इसलिए लेखी का पो उसे अजाद कर देने की अवचक्ता महसूंस हुई और इसके लिए उसने खिड़की से किले निकाल कर जाली के पास थोड़ा रास्ता बना दिया था कि गिलू बाहर आजा सब्सक्राइब PARA fi में जोड नेक्स ऐसे लोकिर लूमेर परिचारिका की भूर मिका निभा रहा था अज़ी है किन बातों से इसका मतभiegoं से वह पता चाहता है कि युलू लेतिका उतांकि अपता कर ए Cu अ नकित्तुन पराफशा की ऑश्यारी का परती है नर्ज के आशकता कपड़ती है बीमार होने पर अगा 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 जस्रूप बेटो बेटा कि नर्थों में लग रहा था कि गिल्लू परिचारिका की भूमिका निभा रहा है हुआ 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 अगा आपको देखो प्वेश्चन का मतलब समझना है इस कॉष्चन का मतलब यह है कि ऐसा कब में सूप हुआ कि गिल्लू लेखिका की देख भाल कर रहा है कि किसी भी फॉम में हो सकता है चीक है हां जी भुख में बता कहां दिया हुआ है यूग अगर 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 आप कहीं खोए हैं क्या गिल्लू खीन अर्थों में परिचारिका की भूमिय का निभारा था जब लेखिका बीमार ती और अस्पिताल चे लौटे थी तो गिल्लू गिल्लू उनके तक्ये की सिरहाने बैठ कर अपने छोटे छोटे पंजों से उनके सिर और बालों को हॉले हॉले सहलाता रहता जिससे पता चलता है कि वह परिचारी का की भूमी का निभार रहाता और आपको उससे ना गुल्लू की किन चेश्टाओं से हैं आधात मिलने लगा था कि अब उसका उन्तसनीच है यानि जो इसकों से काम को कर रहा था अश्का कैसा भी अचाना जिससे पता चला तनों उसका अन्तसमया में आ गया है अब बताएंगे अग्वेश नमबर सिक्स पर सेकंड प्रग्राफ है उसने दिन भर कुछ खाया नहीं ना ही बाहर गया अपने जूले से उतर कर लेकिका के बिस्तर पर आ गया ठंडे बंजों से उसने लेकिका का हाथ पकड़ लिया लेकिका ने हीटर भी चलाया उसे गर्मी देने की कोशिश की लेकिन फिर भी उसे बचा नहीं पर उसने दिन भर कुछ खाया पिया नहीं बाहर भी नहीं गया अपने जूले से उतर कर लेकिका के दिस्तर के पास आकर ले प्रभात की प्रतम किरन के पर्ष के साथ ही वह किसी और जीवन में जागने के लिए सो गया इसका क्या अर्थ प्रभात की प्रतम किरन के साथ ही वह किसी और जीवन में जीने जागने के लिए सो गया था इसका क्या अर्थ है विल्लू का शरी ठंडा पड़ चुका था उसके हाथ ठंडे हो गए थे उसने लेकिका की उंगली का स्कर पकड़ दी थी लेकिका ने उसे गर्मी देने की कोशिश की लेकिन फिर भी व्याव से बचा नहीं सकी और उसकी मिर्थ्यू जो आमने पिछले कोश्क में लिखा कि बात एक ही है लिखना वही है क्वेश्चन की वर्डिंग चेंज हो गई बस चीक है सोन जूही की लता के नीचे बनी गिल्लू की समाधी से लेकिका के मन में किस विश्वास का जन्द मुहता है सब कोई कट्टे नहीं सुझाथ की लेकिक करते हां जीरम नीचे लेकिका को ऐसा विश्वास हो कि एक दिन पेल्ट के नीचे से ही गल्लू के रूप में खिलेगा और उसे मिलेगा कि विश्वास का कि एक कली के रूप में फिलकर उसके सामने फिर से आजाएगा मैंने दो बार आंसर बोला दोनों बार उसकी वर्डिंग का लगती है ठीक है आपने इस बात का ध्यान रखना है कि आपका उत्तर गलत नहीं होना चाहिए शब्द आपके अपने हो सकते है ठीक ह कभी आपको ड्राइटिंग स्किल्स भी कर सकते हैं ठीक एनी प्रॉब्लम एनी डाउट इन क्वेश्चन में किसी को कोई डाउट अब आपने यह क्वेश्चन कॉपी में करने हैं और कॉपी चेकिंग के लिए मुझे देनी हैं ओके